हेलो एवरीबॉडी, सभी ITI छात्रों का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो जिन छात्रों ने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया कर लीजिए, क्योंकि आने वाली हर अपडेट आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। आज आई है अपडेट एग्जाम से रिलेटेड और प्रमोट के बारे में भी बताया गया है। तो चलिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में काफ़ी छात्र बोल देते हैं पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड होगा, कैसे डाउनलोड करें। तो ऊपर आपको ये दिखाई दे रहा होगा N C V T dot G O V dot in. आपको इस साइट पर अपने गूगल या फिर किसी भी ब्राउज़र में सर्च कर लेना है और इस तरह से होम पेज खुल जाएगा। ये एन सी वी टी का होम पेज है और यहाँ पर आपको जो है पीडीएफ, कोई भी पीडीएफ आता है वो यहाँ पे अवेलेबल मिल जाता है, क्योंकि बाद में काफ़ी छात्र कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं कि सर आप पीडीएफ भेजो, ये भेजो, तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। आज की बात की जाए परीक्षा के शेड्यूल के बारे में, नीचे दिखाई दे रहा होगा आपको। कोई भी छात्र अगर डाउनलोड करना चाहे तो यहाँ से नीचे ये न्यूज़ एंड अपडेट, ये एसओपी भी आ गई है और advisory to ITI on reopening of ITI after lockdown. तो इनमें जो है एसओपी में और एडवाइजरी के अंदर एग्ज़ाम से रिलेटेड बताया गया है, प्रमोट के बारे में भी बताया गया है। तो ये DGT की ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, कोई फेक जानकारी नहीं है। चलिए इसे ओपन करके दिखा देते हैं क्या क्या बताया गया है इसके अंदर। और वीडियो को लाइक कर दीजिए जिन्होंने नहीं किया, और देखने के बाद सभी छात्र इस जानकारी को शेयर ज़रूर करना ताकि पता चल सके सभी छात्रों के पास ये जानकारी उन तक पहुंच सके। चलिए इन्हें ओपन कर लेते हैं। तो फाइनली आप सभी छात्र देख सकते हो ये DGT की तरफ से आया हुआ ऑफिशियल लेटर है, कोई फेक जानकारी नहीं है, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो इसे। और सात ये दिखाया गया है इधर, सात सितंबर 2020 को जारी किया गया लेटर है ये। सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे advisory reopening of ITI after lockdown, लेकिन इसमें परीक्षा के लिए भी बताया गया है। चलिए इसे बता दे, देख लेते हैं। इन रेफरेंस टू मिनिस्ट्री यानी कि एमएचए के द्वारा ये ऑर्डर नंबर बताया गया है। Resume training activity in institute from 21 सितंबर 2020 से जो है ITI खोलने के बाद यानी कि रीओपन करने के लिए ये बताया गया है। और साथ में नीचे कुछ और भी बताया गया है। It is estimated that about 200 से 250 घंटे जो ट्रेनिंग जो है इंस्टीट्यूट जो है कवर्ड रहेंगे कंप्लीटिंग करिकुलम और in view the wording field in concept. चलिए जो मेन आइडिया है वही बता देता हूँ आपको। ऑल सिक्स मंथ यानी कि जो छः महीने की जो ट्रेड है, यानी कि ITI के अंदर आपने देखा होगा छः महीने की भी ट्रेड्स होती हैं। और जो फर्स्ट ईयर कोर्सेज हैं और सेकंड ईयर है, सेकंड ईयर कोर्स फ्रॉम 21 सितंबर 2020 onward that their examination can be conduct from first week to नवंबर 2020 के बताया गया है, यानी कि पहला सप्ताह जो रहेगा, फर्स्ट वीक जो रहेगा नवंबर का, उसमें आपके परीक्षा जो है करवाई जाएगी, वो भी सेकंड ईयर वालों की। सेकंड ईयर वालों की बात की गई है यहाँ पे। ये मत सोचना जो फर्स्ट ईयर वाले सेकंड ईयर में नहीं, जो फाइनल वाले जो हैं उनकी परीक्षा करवाई जाएगी नवंबर 2020 के पहले सप्ताह में। अब बात आती है फर्स्ट ईयर वालों का क्या होगा, तो फर्स्ट ईयर वालों के लिए देख लीजिए, all first year of second year courses, यानी कि जो फर्स्ट ईयर के छात्र हैं जिनका दो साल का कोर्स है, फ्रॉम फर्स्ट अक्टूबर 2019, यानी कि एक अक्टूबर 2019 से onward once their training courses for first year in over then the training for second year will be started दस नवंबर 2020 से जो है, जो फर्स्ट ईयर के छात्र जो है उन्हें डायरेक्ट प्रमोट करके, जो यानी कि जिनकी फर्स्ट ईयर चल रही थी उन्हें प्रमोट करके अभी जो है सेकंड ईयर में जो है डायरेक्ट एक बार कर दिया जाएगा, वो भी दस नवंबर 2020 से किया जाएगा। और साथ में कुछ नीचे भी बताया गया है प्रमोट के, देख लीजिए, जिनका फर्स्ट ईयर है ना उनके लिए बता रहा हूँ मैं। The examination are proposed for first year की बात की गई है after conversion in the month of December 2020। अगर बाद में कोई डिसीजन लिया गया तो इनका एग्ज़ाम जो है दिसंबर तक करवाया जा सकता है 2020 तक। फर्स्ट ईयर वालों की बात कर रहा हूँ मैं, सेकंड ईयर वालों का तो रहेगा नवंबर फर्स्ट वीक के अंदर ही, नवंबर में आपके एग्ज़ाम होने हैं। लेकिन जो फर्स्ट ईयर के छात्र जो हैं उन्हें अभी जो है प्रमोट किया जाएगा, लेकिन बाद में उनका एग्ज़ाम हो सकता है दिसंबर 2020 तक। इसके बाद में बताया गया है कुछ अलग से, the strategy online classes are not possible on site, यानी कि ITI के अंदर पॉसिबल नहीं है। The classes and workshop for newly admitted training academy session, यानी कि जिनका अभी नया एडमिशन होगा 2020-21 नए एडमिशन के बारे में बताया गया है, विल बी स्टार्टेड ऑनलाइन इक्कीस सितंबर से जो है नए एडमिशन की जो हो रहे हैं उनकी भी क्लासेस जो है भारत स्किल की साइट पर जो है करवाई जाएगी ई लर्निंग के माध्यम से। और नीचे कुछ और भी बताया गया है, complete training contract training owning to physical space and capacity constraint. तो ये ऑल ITI जितने भी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट जो प्राइवेट जो है उन सभी के लिए जारी किया गया है। तो कुछ कुछ मेन टॉपिक की बात देखी जाए तो ये जारी किया गया जो है डिप्टी डायरेक्टर जनरल जो है दीपांकर मालिक, उनके द्वारा जारी किया गया है ये। और नीचे कुछ और भी बताया गया है, स्टेट डायरेक्टरेट यानी कि सभी राज्यों के जितने भी यूटी और as ITI cell follow ministry यानी कि एमएचए की गाइडलाइंस जो है सभी को फॉलो करनी होती है। और ministry of health and family welfare यानी कि M O H F W guidelines issued from time to time, यानी कि समय दर समय चेंज भी होती रहती है ये गाइडलाइंस कोरोना की हालात को देखते हुए।
As will take in consideration local, तो ये इसमें जो है बताया गया है। एक बार जितने भी गाइडलाइंस जो आई है एमएचए के द्वारा ही बताया गया है, क्योंकि पहले भी लेटर आया था उसमें बताया गया था कि इंस्टीट्यूट जितने भी है वो एमएचए ने जारी की थी एसओपी अलग से। तो उसमें बताया गया था कि जितने भी ITI इंस्टीट्यूट जो हैं 21 सितंबर से जो है खोले जाएंगे। लेकिन इनमें जो है कुछ मेन मेन बातें ये एडवाइजरी दी गई है reopening of industrial training institute, तो इसमें बताया गया है सैनिटाइज डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर और oriental all principals trade time to student, ITI premier used quarantine centre. तो ये सारी जानकारी इसमें बताई है। रिपोर्टली वीकली हर सप्ताह की जो है अटेंडेंस देनी होगी। Training for student admission session जिनका 2020 21 22 रहेगा। स्ट्रेट मॉनिटरिंग ऑफ एक्टिविटीज़, तो ये सभी के लिए बताया गया है एडवाइजरी। चलिए कुछ main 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 topic पे बात कर लेते हैं। बैक एग्ज़ाम वालों की बात की जाए जिनका बैक था तो उनके लिए अभी तक नोटिस नहीं आया है, तो आप लोग वेट कीजिए एक बार। बैक वालों का अभी तक कोई नोटिस नहीं आया है। बात की जाए फर्स्ट ईयर के छात्रों की, तो वो अब काफ़ी कमेंट करेंगे क्या होगा क्या नहीं होगा। तो जो फर्स्ट ईयर के वाले हैं उन्हें जो है अभी एक बार प्रमोट किया जा रहा है, उन्हें जो है सेकंड ईयर में किया जा रहा है अभी एक बार, और उनकी परीक्षा जो है फर्स्ट ईयर वालों की दिसंबर के 2020 में ही हो सकती है। इन्होंने ऐसा लिख रखा है, वहाँ पे आप देख सकते हो जाके ऑफिशियल जो नोटिस दिया गया है। लेकिन उनकी जो है फर्स्ट ईयर वालों की अभी नहीं परीक्षा होगी। नवंबर में तो अभी नहीं बताया गया है कि परीक्षा होगी जो फर्स्ट ईयर की है, लेकिन जो फाइनल वाले हैं जिनकी अभी जो सेकंड ईयर में थे उनकी जो रहेगी पहला सप्ताह जो रहेगा, फर्स्ट वीक जो रहेगा 2020 नवंबर, उनकी परीक्षा तभी होगी नवंबर 2020 में ही। तो फर्स्ट ईयर वालों के लिए तो खुशखबरी है क्योंकि उन्हें एक बार प्रमोट किया जा रहा है, लेकिन परीक्षा के चांसेस दिसंबर 2020 तक बन सकते हैं। लेकिन नीचे आपको कुछ दिखाई भी दिया होगा कि एमएचए ने भी बोल रखा है, टाइम टू टाइम गाइडलाइंस भी चेंज होती रहती है। तो ये अभी तो ऑफिशियल लेटर है, कोई फेक जानकारी नहीं बता रहा हूँ, पहले ही देख लीजिए, बाद में आप ये मत कहिएगा ये क्या है वो क्या है। तो जितने भी छात्र देख रहे हैं किसी भी राज्य से हो, वो अपना स्टेट ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि पता चल सके इन इन राज्यों तक ये जानकारी उन तक पहुंच सकी है। और सभी राज्यों के छात्रों से निवेदन है कि इस जानकारी को शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी बच्चों के पास सही जानकारी नहीं पहुंच पाती, जिसके कारण वो ऐसी फेंक जानकारियों पर विश्वास कर लेते हैं और परीक्षा की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं। तो आप अपनी परीक्षा की तैयारी भी कर सकते हो भारत स्किल की साइट पर जाके, वहाँ पे भी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, और निमी एजुकेशन वहाँ पे भी आप कर सकते हो। मॉक टेस्ट वगैरह अच्छे से प्रोवाइड करवाए जाते हैं सभी स्टेट जितने भी ट्रेड्स जो हैं वहाँ पर आप मॉक टेस्ट की तैयारी कर सकते हो। क्योंकि जो एनुअल वालों की बात की जाए तो उनकी परीक्षा की बात बताया गया है कि ऑनलाइन ही रहेगी, और सेमेस्टर वालों की बात की जाए तो उनका जो रहेगा वो ऑफलाइन ही रहेगा। तो ये इसीलिए जो एनुअल वाले हैं उनको जो है प्रैक्टिस की ज़रूरी है। तो आप मॉक टेस्ट जितने भी अवेलेबल मिलते हैं बाहर के लिए, निमी ऑनलाइन जो है ऐप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो आप, निमी ऐप प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। तो वहाँ से आप मॉक टेस्ट जितने भी हैं तैयारी करते रहिए, क्योंकि पहले थोड़ा सा जो ऑनलाइन टेस्ट वगैरह की हम तैयारी कर लेते हैं तो एग्ज़ाम के अंदर परेशानी नहीं होती, क्योंकि टाइम का पता नहीं चलता सीबीटी एग्ज़ाम में। और जितने भी छात्र हैं अगर फीटर टर्नर मशीनिस्ट के क्लासेस जाते हैं तो डेली के 20 से 25 ही क्वेश्चन करवाऊंगा मैं, वो भी इम्पोर्टेंट चैप्टर वाइज। तो अगर आप चाहते हो तो क्लासेस जो है करवा सकता हूँ मैं शुरू। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर देना, ताकि अगर आप क्लासेस चाहते हो थ्योरी की, फीटर टर्नर मशीनिस्ट के बच्चे ख़ास तौर पे ध्यान दीजिएगा, अगर क्लासेस आप चाहते हो तो आपके लिए जो है करवा सकते हैं क्लासेस शुरू। तो ये सारी जानकारी जो है फेंक जानकारी नहीं है, इस जानकारी को शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक एसओपी भी आई है, वो नेक्स्ट वीडियो में, अगली वीडियो में जो आएगी उसमें मैं अच्छे से बता दूँगा, क्योंकि वो काफ़ी लंबी होने वाली वीडियो, क्योंकि काफ़ी पेजों की वो नोटिफिकेशन है। तो इस जानकारी को सभी छात्र शेयर ज़रूर कीजिएगा। उम्मीद है मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो जानकारी को शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और अपनी सेहत का खास तौर पर ख्याल रखिए। पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। धन्यवाद।